नमस्कार आप देख रहें प्रयागराज न्यूज जो और मैं अब साथ हूँ अकांशा यादो प्रयागराज शहर उत्तरी विधानसवा सीट पर कॉंग्रेस का रहा वर्चसु रहा है इस विधानसवा सीट से 1957 से लेकर रसी तक कॉंग्रेस प्रत्यासी ही जीत दर्च करते रहें वहीं इमर्जनसी के दौरान जंता पार्टी ने सीट पर जीत दर्च की यह सीट कॉंग्रेस के कदावर नेता अनुगरह नरायन सिंग के कारण भी जानी जाती रही है पहले इस सीट पर एक परिवार का ही कबजा लंबे समय तक रहा है इस सीट से कॉंग्रेस राजिंद कुमार वाच्पई लगतार चार वार विधायक चुनी गई यह सीट ब्राम्हन बहुल सीट है जिसके चलते हैं यहाँ पर शुरुआत के दौर में ब्राम्हन प्रतियासियों की जीत हुई है इतिहास की ओर रुख करें तो राजनितिक इतिहास इसका प्रयाग राज की उत्तर विधान सवा सीट पर 1967 में कॉंग्रेस प्रतियासी क्यालाश नरायन गुपता ने पहली जीत दर्ज की फिर इस सीट पर 1962 से लेकर 1974 तक लगतार चार चुनाओं में कॉंग्रेस ही राजन्द कुमारी बाशपेई विधायक निर्वाचित हुई 1977 में पूरे देश में वर्जंसी के दौरान जनता पार्टी की लहर चली तो उस समय इस सीट पर जनता पार्टी के बाबा रामधार यादों की जीत हुई 1980 में इस सीट पर असो कुमार बाशपेई ने कॉंग्रेस से चुनाओं लड़कर जीत दर्ज की 1985 से इस सीट पर अनुगरह नरायन सिंग का राजमीतिक सफर लोगदल से शुडू हुआ और विधायक चुने गए 1989 में वह जनता दल से दूसरी बार विधायक चुने गए 1991 राममंदिर की लहर में भाशपा के नरेंद्र कुमार सिंग गौर विधायक चुने गए 1991, 1993, 1996 और 2002 में वह लगतार इस सीट से चुनाव जितते रहे भाशपा का यह वच्चस वह 2007 में कॉंग्रेस के प्रत्यासी अनुगरह नरायन सिंग ने तोड़ दिया वह इस सीट से तीसरी बार विधायक चुने गए 2012 में फिर कॉंग्रेस से अनुगरह नरायन सिंग की जीत हुई और 2017 में इस सीट पर फिर कमल खिला इस पर भाशपा ने हर्शवर्दन बाशपेई को अपनाव में द्वार खोशित किया उन्होंने चार बार विधायक अनुगरह नरायन सिंग को 35,25 मतों के अंतर से हरा कर जीत दर्ज की यसीट फूरपूर के अंतरगत आती है इस संसदिय शेतर से सांसद केसरी पटेल है जो भारतिय जंता पार्टी से हैं उन्होंने समाजवादी पार्टी के पंधारी आदों को हराया था अब 2022 में भाशपा को इस सीट पर अपनी जीत पर करार रखने की चुनाती है वही कॉंग्रिस में अनुगरह नरायन सिंग को फिर अपना प्रत्याशी गोसित कर दिया है जबकि बस्पा ने संजे गोस्वामी को अपना प्रत्यासी बनाया है शहर उत्तरी विधान सभा में मतदाताओं की बात की जाए तो वर्ष 2017 के दौरान यहां के कुल मतदाताओं की संख्या 4,11,519 थी जबकि इस वर्ष 2022 के होने वाले चुनाव में 26,718 मतदाताओं बढ़े हैं इस प्रकार अब कुल सीट की बात करें तो 4,38,237 मतदाता हो गये हैं जो अपने विधायक का चुनाव करेंगे